राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Fertilizer ExperT में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं DAP और SSP के बारे में, यानी कि DAP और SSP में क्या अंतर है, इसके बारे में पूरी जानकारी आज आपको दी जाने वाली है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखें, तभी किसान भाइयों आप एक सही और अच्छी जानकारी ले पाएंगे। इस चैनल पर किसान भाइयों सभी कंपनियों के जितने भी खाद आते हैं, जितने भी उर्वरक आते हैं, जो फंगीसाइड आते हैं, इंसेक्टिसाइड, हर्बिसाइड, सभी की जानकारी दी जाती है और साथ ही साथ आपस में टेक्निकल को मिला करके एक्सपेरिमेंट करके भी आपको बताया जाता है कि आप किन किन टेक्निकल को आपस में मिलाने के बाद अपनी फसलों पर स्प्रे कर सकते हैं, क्या साइड इफेक्ट आपकी फसलों पर आएंगे या नहीं, सभी जानकारी आपको यहाँ पर दी जाती है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है DAP और SSP में अंतर। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप Fertilizer ExperT चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। चलिए शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों पहले बात कर लेते हैं DAP के बारे में कि DAP के अंदर कौन-कौन से पोषक तत्व होते हैं, कौन-कौन से मुख्य पोषक तत्व और कौन-कौन से माइक्रोन्यूट्रिएंट्स दिए हुए होते हैं। तो किसान भाइयों DAP के अंदर नाइट्रोजन की मात्रा होती है अठारह परसेंट, फास्फोरस की मात्रा होती है छियालीस परसेंट और पोटास की मात्रा किसान भाइयों इसके अंदर होती है जीरो परसेंट। वहीं किसान भाइयों इसके अंदर कुछ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी होते हैं जिनकी मात्रा मैं आपको बता रहा हूं। किसान भाइयों इसके अंदर सल्फर की मात्रा होती है पॉइंट चार आठ परसेंट यानी कि पॉइंट अड़तालीस परसेंट। आयरन की मात्रा किसान भाइयों इसके अंदर होती है पॉइंट इकतीस परसेंट। एल्युमिनियम की मात्रा किसान भाइयों इसके अंदर होती है पॉइंट बत्तीस परसेंट और कैल्शियम की मात्रा किसान भाइयों इसके अंदर होती है पॉइंट बारह परसेंट। वहीं किसान भाइयों मैग्नीशियम की मात्रा इसके अंदर होती है पॉइंट छब्बीस परसेंट और जिंक इसके अंदर होता है किसान भाइयों एक सौ तीन पीपीएम और कॉपर की मात्रा किसान भाइयों इसके अंदर होती है पचपन पीपीएम। तो किसान भाइयों इस तरीके से DAP के अंदर कुछ मुख्य पोषक तत्व और कुछ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स डले हुए होते हैं जिनकी मात्रा मैंने आपको बता दी है। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों SSP के बारे में। भाइयों बात करते हैं SSP यानी कि single super phosphate के बारे में। किसान भाइयों इसके अंदर प्रमुख जो हमारे मुख्य पोषक तत्व होते हैं वो नाइट्रोजन होती है जीरो परसेंट, फास्फोरस होती है किसान भाइयों सोलह परसेंट और पोटास की मात्रा इसके अंदर पाई जाती है जीरो परसेंट। बात कर लेता हूँ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के बारे में। तो इसके अंदर किसान भाइयों सल्फर की मात्रा पाई जाती है ग्यारह परसेंट, कैल्शियम की मात्रा पाई जाती है किसान भाइयों इसके अंदर उन्नीस परसेंट और जिंक की मात्रा इसके अंदर पाई जाती है किसान भाइयों एक परसेंट। अब किसान भाइयों बात कर लेते हैं इन दोनों का उपयोग हमें किस समय पर करना चाहिए। तो सबसे पहले तो जानने वाली बात यह है कि ये दोनों जो हैं संपूर्ण खाद नहीं है, यानी कि पौधे की आवश्यकता के लिए इन दोनों को यदि अलग-अलग हम डालते हैं तो ये पौधे के लिए बिल्कुल ज़रूरी, मतलब ऐसा नहीं है कि इनका यदि हम उपयोग कर लेते हैं तो हमारे पौधे के लिए ये सारे कार्य कर सकते हैं। तो यानी कि इनके अंदर आपको कुछ ना कुछ अलग से मिलाना पड़ेगा, तभी ये हमारे पौधे के लिए अच्छा कार्य कर पाएंगे। यानी कि संपूर्ण खाद एक पौधे के लिए ये नहीं है दोनों ही।
अब बात करते हैं, क्योंकि किसान भाइयों हमारे पौधे के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी तत्व होते हैं वो होते हैं एन पी के, यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, जबकि इन दोनों के अंदर जो है पोटास बिल्कुल ही गायब है। तो इस तरीके से किसान भाई यदि आप DAP का उपयोग अपनी फसलों में करना चाहते हैं बुआई के समय पर, तो आपको पोटास की आवश्यकता पड़ेगी, तब यह एक संपूर्ण खाद बनता है। वहीं बात कर लेता हूँ single super phosphate की, तो इसका यदि आपको उपयोग करना है तो इसके लिए आपको नाइट्रोजन और पोटास इन दोनों को मिक्स करना होगा, तब यह किसान भाइयों एक संपूर्ण खाद बन पाता है। इस तरीके से यदि आप किसी भी फसल के अंदर इन्हें डालते हैं और पौधे के पूर्ण विकास के लिए आपको इन्हें डालना है, तो इनके अंदर आपको कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ेगा, अलग से डालना पड़ेगा, तभी आपको ये सही और अच्छा उत्पादन निकाल करके दे पाएंगे। यदि आप इन दोनों में से किसी एक का उपयोग करना चाहते हैं तो मैंने आपको ये पूरी डीपली जानकारी दे दी है। वीडियो आपको कैसी लगी, मेरी जानकारी आपको कैसी लगी, वो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए राम राम जी।